नत्मस्तक है ये वतन आज शहादत पर तेरी जहां मैं हर शक्स आज तुझ से छोटा नजर आता है अपने शहीद बेटे की तस्वीर को चूम रही इस मा के दिल से आज यही आवाज आ रही होगी जिसे नास तो है अपने शहीद बेटे पर पर ममता तो ममता है आखिर कैसे न पसीजे उसके अलविदा कह जाने पर बस्तर में नासूर बने नकसलवात से न जाने कितनों के घर उजड़े हो नकसलियों के हर खूनी खेल के बाद जो तस्वीर सामने आती है वो कुछ ऐसी ही होती है शायद जो जख्म मिलते हैं वो कभी सूख नहीं पाते यह तस्वीर है सुकमा जिले के स्री आरपियफ कैम्प की जहां 223 बटालियन के 11 स्थापना दिवस के मौके पर शहीदों की स्पृति में एक कारिकरम रखा गया था जिसमें साल 2014 में कसलपाड नकसली हमले में शहीद हुए जवानों की तस्वीरें भी लगाई गई थी और इन ही तस्वीरों में किसी का भाई, किसी का बेटा, किसी का पती तो किसी का पिता शामिल था जिसमें पियल मांजी जो मूलता ओडिसा के रहने वाले थे उनकी तस्वीर भी शामिल थी इस शहीद की तस्वीर को देख कर उसकी मा रोने लगी मा शर्मिला मांजी की आखे डब डबा गई वो जुबा से कुछ ना कह पाई कभी तस्वीर को हाथों में रुमाल से पोश्टी तो कभी अपनी डब डबाई आखों को पोश्टी एक मा का दर्द शायद शब्डों में हम भी वयाना कर सके अपने बेटे की शहादत पर फक्र करते करते मा रो रही थी और उसे कौन रोक सकता था पास खड़े अफसर और जवान जो शर्मीला को देख रहे थे मानो वक्त भी उनका इम्तिहान ले रहा हो इस कारक्रम में कई शहीदों के परियन पहुँचे थे सबकी व्यथा एक सी थी बस उनकी डबडबाई आखें और रूंधे कंट से शायद जो कहना चा रहे थे वो इतना ही था कि आखिर मम्ता का ये दामन कब तक बेटों के खून से लखपत होता रहेगा ये सवाल अकसर मन में उठता है हर दिन उठता है लेकिन जवाब आज तक नहीं मिला बस्तर साइट बस्तर बस्तर बस्तर